नमस्ते दोस्तों, कहानी के क्रम में आज हम आपके बीच लेकर आए हैं एक प्रेरणादायक हिंदी कहानी, चिंटू, मिंटू और टिंकू पिग्स की कहानी। एक जंगल में तीन नन्हे पिग अपनी माँ रानी के साथ एक घर में रहते थे। तीन नन्हे पिग का नाम चिंटू, मिंटू और टिंकू था। कुछ समय बाद जब वो बड़े हुए तो उनकी माँ रानी ने उन्हें बुलाया और कहा, मेरे प्यारे बेटों, तुम तीनों अब खुद की देखभाल कर सकते हो और खुद के दम पर अपना जीवन भी जी सकते हो। इसलिए अब मेरी ख्वाहिश है कि तुम तीनों इस जंगल के बाहर जाओ, दुनिया घूमो और अपनी मर्जी से जिंदगी को जियो। अपनी माँ की बात सुनकर एक दिन तीनों पिग चिंटू, मिंटू और टिंकू अपने घर से निकले और शहर की तरफ जाने लगे। कुछ दूर चलने के बाद वो एक दूसरे जंगल में जा पहुँचे। तीनों पिग्स चिंटू, मिंटू और टिंकू काफी थके हुए थे। उन्होंने सोचा कि क्यों न इसी जंगल में एक पेड़ के नीचे बैठकर आराम कर लिया जाए। फिर तीनों वहीं आराम करने लगे। थोड़ी देर आराम करने के बाद तीनों भाई एक दूसरे से अपनी आगे के जीवन की योजना बनाने लगे।
चिंटू पिग ने सलाह अपने दोनों भाई को देते हुए कहा, मुझे लगता है कि अब हम तीनों को अपने अपने रास्ते जाते हुए अपनी किस्मत को आजमाना चाहिए।
मिंटू पिग को ये बात अच्छी लग गई, लेकिन टिंकू पिग को यह विचार अच्छा नहीं लगा। टिंकू पिग ने कहा, नहीं, मेरे ख्याल से हमें एक दूसरे के साथ ही रहना चाहिए और एक ही जगह पर जाकर अपना नया जीवन शुरू करना चाहिए। हम एक दूसरे के साथ रहते हुए भी अपनी अपनी किस्मत को आजमा सकते हैं। उसकी बात सुनते ही चिंटू पिग और मिंटू पिग ने कहा, भला वो कैसे? तीसरे टिंकू पिग ने जवाब देते हुए कहा, अगर हम तीनों एक ही जगह पर ही आसपास रहेंगे तो किसी भी मुसीबत में आसानी से एक दूसरे की मदद कर सकेंगे। बात दोनों ही पिग को अच्छी लग गई। उन दोनों में उसकी बात मान ली और एक ही जगह पर आसपास घर बनाने में जुट गए। चिंटू पिग के मन में विचार आया कि उसे भूसे का घर बनाना चाहिए, जो जल्दी बन जाएगा और उसे बनाने में मेहनत भी कम करनी पड़ेगी। उसने जल्दी जल्दी कम समय में सबसे पहले अपना भूसे का घर बना लिया और आराम करने लगा। वहीं दूसरे मिंटू पिग ने पेड़ की सूखी टहनियों से घर बनाने का फैसला किया। उसने सोचा, मेरा टहनियों वाला घर भूसे के घर से काफ़ी मजबूत होगा। इसके बाद उसने पेड़ की सूखी टहनियाँ जुटाई और थोड़ी मेहनत करके अपने घर को बना लिया। फिर वो भी उसमें आराम करने लगा और खेलने लगा। दूसरी तरफ टिंकू पिग ने काफ़ी सोच विचार के साथ ईंट पत्थरों से घर बनाने का निर्णय किया। उसने सोचा, घर बनाने में बहुत अधिक मेहनत तो लगेगी, लेकिन ये घर मजबूत और सुरक्षित भी होगा।
ईंट का घर बनाने में तीसरे टिंकू पिग को सात दिनों का समय लग गया। टिंकू पिग को एक घर बनाने के लिए इतना मेहनत करते देख बाकी दोनों चिंटू पिग और मिंटू पिग ने उसका खूब मजाक बनाया। उन्हें लगता कि वो एक घर को बनाने के लिए इतनी मेहनत अपनी बेवकूफ़ी की वजह से कर रहा है। वे दोनों चिंटू पिग और मिंटू पिग उसे अपने साथ खेलने के लिए भी उकसाते थे, लेकिन टिंकू पिग कड़ी मेहनत से अपना घर बनाता रहा। जब ईंटों से उसका घर बनकर तैयार हो गया तो वह देखने में बहुत सुंदर और मजबूत लग रहा था। इसके बाद तीनों चिंटू पिग, मिंटू पिग और टिंकू पिग बड़े ही मजे में अपने अपने घरों में रहने लगे। उस नए स्थान पर उन तीनों को किसी तरह की परेशानी नहीं थी। इस वजह से तीनों अपने अपने घर में बहुत खुश थे। एक दिन उनके ठिकाने पर एक जंगली भेड़िए की नज़र पड़ी। तीन पिग्स देखकर उसके मुंह में पानी आने लगा। भेड़िए पिग के घर की तरफ बढ़ा। सबसे पहले भेड़िए पहले चिंटू पिग के घर पर पहुंचा और दरवाजा खटखटाने लगा। चिंटू पिग सो रहा था। दरवाजे की खटखट सुनकर जब वह उठा तो उसने घर के अंदर से ही पूछा, कौन है दरवाजे पर? भेड़िया बोला, मैं हूँ। दरवाजा खोलो और मुझे अंदर आने दो। भेड़िए की कड़ी आवाज़ सुनकर चिंटू पिग समझ गया कि दरवाजे के बाहर कोई जंगली जानवर खड़ा है। वह डर गया और दरवाजा खोलने से मना कर दिया। इसके बाद भेड़िए को गुस्सा आ गया। उसने गुस्से में कहा, नन्हा चिंटू पिग, मैं एक फूंक मारकर तेरा भूसे का घर उड़ा दूंगा और तुझे खा जाऊंगा। उसने एक जोरदार फूंक मारी और भूसे का घर उड़ गया। बेचारा चिंटू पिग वहां से किसी तरह वह अपनी जान बचाकर भाग गया और दूसरे मिंटू पिग के घर पहुंचा। जैसे ही दूसरे मिंटू पिग ने दरवाजा खोला, वह जल्दी से अंदर घुस गया और दरवाजा बंद कर दिया। चिंटू पिग को इतना डरा हुआ देखकर दूसरा मिंटू पिग हैरान हो गया। इतने में भेड़िया उसके घर पर भी पहुंच गया और दरवाजा खटखटाने लगा। भेड़िया फिर से बोला, दरवाजा खोलो, मुझे अंदर आने दो। आवाज सुनकर पहला चिंटू पिग पहचान गया कि दरवाजे पर भेड़िया ही है। उसने कहा, भाई, तुम दरवाजा मत खोलना, यह एक जंगली खूंखार भेड़िया है जो हम दोनों को खा जाएगा। जब दूसरे मींटू पिग ने दरवाजा नहीं खोला तो भेड़िया फिर से गुस्से से लाल हो गया। वह चिल्लाया, नन्हे पिग्स, तुम्हें क्या लगता है, अगर तुम दरवाजा नहीं खोलेगे तो क्या तुम दोनों जिंदा बच जाओगे? इस टहनियों से बने घर को मैं एक झटके में ही तोड़ सकता हूँ। इतना कहते ही भेड़िए ने एक ही झटके में टहनियों से बना दूसरे मींटू पिग का घर तोड़ दिया। अब दोनों पिग वहां से तेजी से भागे और तीसरे टिंकू पिग के घर पहुंचकर उसको सारी बात बता दी।
ये सब सुनकर टिंकू पिग ने कहा, तुम दोनों डरो मत, मेरा घर बहुत मजबूत है, वह जंगली भेड़िया इसे नहीं तोड़ सकता है। लेकिन वे दोनों पिग भेड़िए से काफी डरे हुए थे, इसलिए घर के एक कोने में जाकर छिप गए। इतने में वहां पर भेड़िया आ गया। वह टिंकू पिग के घर का दरवाजा खटखटाने लगा। उसने कहा, दरवाजा खोलो जल्दी से और मुझे घर के अंदर आने दो। तभी टिंकू पिग ने बिना डरे हुए कहा, नहीं, हम दरवाजा नहीं खोलेंगे। ये सुनकर भेड़िया चिल्लाया, मैं फिर भी तुम तीनों को मारकर खा जाऊंगा, मैं इस घर को भी तोड़ सकता। भेड़िए ने टिंकू पिग के ईंट से बने घर को तोड़ने की कोशिश करने लगा। सबसे पहले उसने फूंक मारी, लेकिन वह ईंट का बना घर नहीं उड़ा। इसके बाद उसने अपने पंजे से से घर को तोड़ने का प्रयास किया, लेकिन इसमें भी वह असफल रहा। उस जंगली भेड़िए के बहुत प्रयास करने के बाद भी तीसरे टिंकू पिग का ईंट से बना घर नहीं टूटा, लेकिन फिर भी भेड़िए ने हार नहीं मानी। उसने तय किया कि वह घर के अंदर चिमनी के रास्ते में घुसेगा। पहले वह घर की छत पर चढ़ा, फिर चिमनी के रास्ते घर के अंदर घुसने लगा। चिमनी के अंदर से आ रही आवाज़ों को सुनकर चिंटू पिग और मिंटू पिग और ज़्यादा डर गए और रोने लगे। तभी तीसरे टिंकू पिग को एक तरकीब सूझी। उसने चिमनी के नीचे आग जलाई और एक बर्तन में पानी भरकर वहां पर उबलने के लिए रख दिया। भेड़िए ने जैसे ही चिमनी के अंदर से नीचे की तरफ छलांग लगाई, वह सीधे उस उबलते पानी में गिर गया और उसकी मौत हो गई। इस तरह टिंकू पिग की बुद्धिमानी और निडरता से तीनों पिग की जान बच गई। फिर चिंटू पिग और मिंटू पिग को अपनी अपनी गलती का एहसास हुआ। उन्होंने कहा, भाई हमें माफ कर दो, हमें तुम्हारा मजाक नहीं बनाना चाहिए था। तुम बिल्कुल सही थे, आज तुम्हारे कारण ही हम जिंदा हैं। टिंकू पिग ने उन दोनों को माफ कर दिया और दोनों को अपने ही घर में रहने के लिए भी कहा। इसके बाद तीनों पिग खुशहाली से एक साथ ईंट से बने मजबूत घर में रहने लगे। सीख, कभी भी दूसरों की कड़ी मेहनत का मजाक नहीं उड़ाना चाहिए, साथ ही खुद भी कड़ी मेहनत करनी चाहिए और सूझबूझ कर ही कोई फैसला करना चाहिए।